दोस्तों, अभी हमारी सेना के पास 100 की संख्या में K9 howitzer गन मौजूद हैं और हमारी सेना ने इन K9 howitzer गन को इस समय लद्दाख में तैनात कर रखा है। शुरू में जब हमने साउथ कोरिया से इन K9 howitzer गन को खरीदा था, उस समय फैसला ये लिया गया था कि हम अपनी इन K9 howitzer गन को केवल डेजर्ट कंडीशन में ही ऑपरेट करेंगे, लेकिन बाद में हमारी सेना ने इन गन को जब लद्दाख में तैनात किया था, उस समय इन गन की परफॉर्मेंस हमारी सेना को काफी पसंद आई थी, जिसके बाद हमारी सेना की तरफ से 100 नई K9 Vajra गन को लेने का फैसला लिया गया था और इन गन के साथ हमारी सेना विंटर किट को भी लेना चाहती थी। इन गन को स्पेशली हमारी सेना लद्दाख में ही तैनात करने के लिए लेने वाली है। लेकिन अब हमारी सेना की तरफ से ये फैसला लिया जा रहा है कि हम जल्द से जल्द 200 की संख्या में नई K9 howitzer गन को खरीदेंगे और इन नई 200 K9 howitzer के आ जाने के बाद हमारी सेना के पास 400 की संख्या में K9 howitzer गन मौजूद होंगी। K9 howitzer गन में पहले जो इंजन लगा हुआ था वो एक जर्मन ओरिजिन का इंजन था, लेकिन अब साउथ कोरिया ने अपनी K9 howitzer गन के लिए स्वदेशी तौर पर इंजन बनाकर तैयार कर लिया है, जिसकी वजह से आगे चलकर अगर भारत की तरफ से इन गन को खरीदा जाता है तो इन गन की सप्लाई चेन में कोई भी इश्यू नहीं आने वाला है। साथ में एक अपडेट हमारे swift ucav को लेकर भी आया है। जब शुरू में भारत की तरफ से swift ucav को बनाने का फैसला लिया गया था, उस समय swift ucav का इस्तेमाल हम केवल टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर के रूप में ही करने वाले थे। इस बात को आप और ज्यादा आसान भाषा में ऐसे समझ सकते हैं कि जो हम अपना घातक बॉम्बर बना रहे हैं, उस बॉम्बर के लिए जितनी भी टेक्नोलॉजी बनाई जाती थी, पहले उन टेक्नोलॉजी को हमारे swift ucav में लगाया जाता था और फिर उन टेक्नोलॉजी का परीक्षण किया जाता था, और जब टेक्नोलॉजी पूरी तरीके से बनकर तैयार हो जाती थी, उसके बाद उन टेक्नोलॉजी को घातक बॉम्बर में लगाने का फैसला लिया जाता था। लेकिन बाद में हमारी सेना की तरफ से ये प्लानिंग की गई थी कि हम अपने लिए एक स्टेल्थ ड्रोन ना लेकर swift ucav को ही अपना स्टेल्थ ड्रोन बना लें। और आप सभी के ये बात तो याद होगी ही कि 1 जुलाई 2022 को ही हमने अपने swift ucav की पहली उड़ान कराई थी और उस समय बताया गया था कि 2025 तक हमारा swift ucav पूरी तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा। लेकिन अब बताया ये जा रहा है कि Drdo की तरफ से swift ucav के डिजाइन को और ज्यादा रिफाइन किया जा रहा है और इस बार जो swift ucav के लिए डिजाइन बनाकर तैयार किया जा रहा है, उसके एयर इनटेक में और एग्जॉस्ट में बदलाव किया जाएगा, जिसका फायदा यह होगा कि हमारा swift ucav पहले के मुकाबले ज्यादा स्टेल्थ बन जाएगा। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारी सेना के पास कितनी संख्या में swift ucav होने चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video.